हालो दोस्तों आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है सींद व्लोग में और आज की इस वीडियो में हम जानेंगे ड्रेगन फ्रूट के फायदे जी हां ड्रेगन फ्रूट मार्केट में इसली एवेलिबल होता हैं बहुत से लोग जानते हैं इसे खा चुके हैं लेकिन क्या- यह ठीक करने में मदद करता है और इसके कही सारे फायदा है तो डीटेल में इसकी जानकरी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है ड्रेगन फ्रूट को सबसे पहले मेक्सिको दक्षिन अमेरिका और मद्दे अमेरिका में उगाया गया था लेकिन 90 के दशक से भारत में इसक खेती बहुत ही बड़े तोर से की जाती है दोस्तो ड्रेगन फ्रूट को सुफवा फूड कहा जाता है क्योंकि इसमें कैलरीज बहुत ही कम होते हैं और इसमें एंटी ऑक्सिदेंस की मातरा भरपूर होती है जो मानो शेरिर के लिए बहुत जादा फायदेमन होता है पावर बहुत स्ट्रॉंग रहता है क्योंकि इसमें विटामिन सी और एंटी ऑक्सिदेंस भरपूर मातरा में होते हैं जो हमारे शेरिर को अंदर से मजबूत बनाते हैं ड्रेगन फ्रूट अगर आप खाते हैं तो आपके गट हैल्थ के लिए बहुत इंपॉर्टन है आप आपका पाचन दुरुस्त रहता है डाइजेशन रिलेटेट अगर आपको कोई भी समस्या है तो यह ठीक करता है अगर आपको कॉंस्टिपेशन यानि की कब्स की समस्या है तो भी ड्रेगन फ्रूट आपको खाना चाहिए क्योंकि इसमें भरपूर मातरा में फाइबर होता है और आप बहुत जादा कुपसुरत दिखने लगते हैं अगर आपको डाइबीटीज है तो आपको ड्रेगन फ्रूट का सेवन करना चाहिए क्योंकि इसमें कैलरीज बहुत कम होते हैं शुगर की मातरा भी कम होती है और यह आपके शुगर लेवल को रेगलेट करता है इस हमारे दातों के लिए मसुडों के लिए और हमारी हड्यों को मजबूत रखते हैं साथी साथ इसमें विटामिन ए होता है जो हमारे आखों के लिए बहुत जादा फाइदेमन होता है तो अगर आप मजबूत हड्या और मजबूत दात चाहते हैं साथी साथ अच्छी आखों में cancer cells को खतम करने में यह मदद करता है तो रोजाना थोड़ी मातरा में अगर आप dragon fruit का सेवन करते हैं तो आप cancer से बच सकते हैं दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं यह है dragon fruit का full जो बहुत ही खुबसरत दिखता है लेकिन इसकी खास बात यह है कि यह रात को ही खिलता है औ तो यह दिल की बिमारे के खत्रह हो जाता है blockages पैदा कर सकता है इसलिए अगर आप dragon fruit का सेवन करते हैं तो यह आपका cholesterol घटाएगा जिसके वज़े से आपका रुदय बहुत ही healthy रहता है इस फल को हम बहुत सानल सी dragon fruit के नाम से ही जानते हैं लेकिन भारत में अब इसे कहीं जगों पे कमलम नाम दिया गया है क्योंकि इसका जो आकार होता है कमल के फूल जैसा दिखता है lotus के फूल जैसा दिखता है इसलिए इसे कमलम भी कहा जाता है dragon fruit अगर आप खाते हैं इसका सेवन करते हैं तो आपको बहुत सारे फायड़े तो होते ही हैं साथी साथ इससे अगर आपको खुन की कमी है आपका हेमोगलोबिन लेवल अगर बहुत जादा कम है तो आप ड्रैगन फूरूट का सेवन कर सकते हैं जो भी महला हैं गरब अवस्ता में हैं उनके लिए भी ड्रैगन फूरूट का सेवन करना फाइदेमन होता है जिसके वज़े से उनका जाता है वो है सफेद कलर वाला ड्रैगन फूरूट जो आसाने से मार्केट में अवेलेबल होता है और इसका अगर रेट की हम बात करें तो 100 रुपे में एक होता है या फिर 1500-200 रुपे किलो भी आपको मिल जाता है ड्रैगन फूरूट को आप काट के उसके उपर का चिलका उतार के अंदर का जो हिसा होता है उसे खाया जाता है जो बहुत ही नरम होता है और जादा मीटा नहीं होता है लेकिन खाने में बहुत ही स्वाजिश लगता है इसे आप सालात के रूप में भी खा सकते हैं या फिर इसे आप मिल्क शेक में भी यूज़ करके खा सकते हैं द बिसले जब भी आप सेवन करें थोड़ी-थोड़ी मातरह हमें इसका सेवन करें। अगर आप जादा मात्रा में ड्रेगन फ्रूट का सेवन करते हैं तो आपको ये पचने में बहुत मुश्किल हो जाते हैं और आपका स्टमक अपसेट या आपका पेट खराब हो सकता है तो दोस्तो ये थी जानकारी ड्रेगन फ्रूट की बारे में और मुझे उमिद है आज क आपको उपयोगी लगे होगी वीडियो अगर अच्छा लगा है तो प्लीज इसे लाइक कीजे शेर कीजे अगर आप नहीं है मेरे चानल पे तो लाल बटन दबा के सब्सक्राइब कीजे थैंक यू फो वाचिंग और सपोर्टिंग सीन्द व्लॉग